हेलो दोस्तों, आज हमारी डिस्क्रिप्टिव सीरीज़ का अगला जो टॉपिक है वो है Social Media. ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके बारे में आपको अच्छे से पता होना चाहिए। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं हम हमारे डिस्क्रिप्टिव सीरीज़ के अगले टॉपिक की, Social Media. ठीक है, this is me Deependra Singh Shaktawat और these are some important videos on YouTube. These are my scores of last three year SSC CGL. और अगर आप डिस्क्रिप्टिव की तैयारी कर रहे हैं, डिस्क्रिप्टिव एग्जाम की, तो आपके लिए ये वीडियोस बहुत बेनिफिशियल होने वाले हैं। ठीक है, आइए शुरुआत करते हैं हम हमारे टॉपिक की। तो हमारा जो टॉपिक है वो है Social Media का। ठीक है, आज का टाइम ऐसा आ चुका है दोस्तों कि फंडामेंटली जो हमारा जितना भी होता है ना, जिस तरीके से हम इंटरेक्ट करते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, हमारे आ, हम किसी भी चीज़ को ऑर्गेनाइज करते हैं, हमारी ओपिनियंस फॉर्म होती है, इवन हमारी जो होता है ना, हम जो शॉप करते हैं उसका जो टेस्ट होता है वो भी हमारा Social Media के थ्रू हमारा इन्फ्लुएंस होता है। तो Social Media का आज बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है हमारी लाइफ के अंदर। ठीक है, फर्स्ट टाइम मानव इतिहास में, in the history of mankind ऐसा हो रहा है कि वन क्लिक पर आपके सामने पूरी दुनिया अवेलेबल है। ठीक है, जिससे आप इंटरेक्ट कर सकते हो और अपना मैसेज पूरी दुनिया तक पहुंचा सकते हो। आज से पहले ऐसी ताकत हमारे पास कभी नहीं थी हमारे पूरे इतिहास के अंदर। एक रिपोर्ट के अनुसार अगर हम बात करते हैं तो इंडिया के अंदर लगभग 30% जो हमारी पॉपुलेशन है, ठीक है, उसके पास में इंटरनेट की अवेलेबिलिटी है। ठीक है, और अगर आप बात करते हो तो आपके पास में साढ़े तीन सौ मिलियन इंडिया के अंदर इंटरनेट यूज़र्स हैं, जिसमें 200 मिलियन जो है आपके प्रेजेंट हैं और एक्टिव रहते हैं पूरी तरह से। ठीक है, वर्ल्ड वाइड की अगर आप बात करते हो तो आपके पास में 4.5 बिलियन इंटरनेट यूजर है। You can imagine that the population of world is 7 billion and out of them, uh, 4.5 billion are the internet users. This is a, a very big number. Okay, so internet का जो <clears throat> अगर आप एसोसिएशन देखना चाहते हो मोबाइल की और इंटरनेट की, तो अगर आप अर्बन इंडिया की बात करते हो तो आपके पास में two ninety, uh, two ninety five million आपके पास में अर्बन, uh, लोग जो है वो आपका इंटरनेट यूज़ करते हैं, और, uh, आपका रूरल इंडिया जो है वहाँ पर आपका लगभग 186, uh, होता ना, uh, इंटरनेट यूज़र्स हैं। ठीक है, तो ये काफ़ी बड़ी क्वांटिटी के अंदर इंटरनेट यूज़र्स हमारे पास में, आ, इंडिया में भी है, वर्ल्ड वाइड में भी है। कुछ सोशल नेटवर्किंग, आ, साइट्स हैं जैसे कि आप Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, YouTube, Gmail, ये सारी जो चीज़ें हैं ये आपको, आ, अनेबल करती है कि आप वर्ल्ड को पूरी एक क्लिक के ऊपर एक्सेस कर सकते हो, अपनी मैसेज वहाँ तक पहुँचा सकते हो। ठीक है ना, आ, तो आपको पता है दोस्तों हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक अच्छा पहलू एक बुरा पहलू। उसी तरीके से Social Media है, उसके भी आपके पास में दो पहलू हैं। ठीक है, एक आता है आपका पॉजिटिव साइड, एक आता है आपका नेगेटिव साइड। हमको दोनों के बारे में जानना है। ठीक है, तो आ, देखो पॉजिटिव साइड्स की अगर हम बात करते हैं तो इस, it has tremendous पोटे इसके पास में बहुत ही अच्छी वो होती है ना पावर है कि आप पूरे वर्ल्ड को इन्फ्लुएंस कर सकते हो, ठीक है। आपके पास में पूरा वर्ल्ड सिर्फ एक क्लिक पर आपके सामने रेडी है, ठीक है। आप इंस्टेंट किसी से भी मैसेजिंग कर सकते हो, अपने जितने भी होता है ना पुराने फ्रेंड्स वगैरह उनके साथ कनेक्टेड रह सकते हो, वर्ल्ड के सामने आप कोई भी अपनी बात रख सकते हो। आपके पास में अनलिमिटेड एक्सेस है हर एक इंफॉर्मेशन, हर एक डेटा के बारे में। बहुत ही चीपर मेथड है ये आपके कम्युनिकेशन का। पहले ये होता था कि बहुत ही टाइम लगता था किसी भी कम्युनिकेशन के लिए और काफ़ी महंगा पड़ता था हर चीज़। आज आपके पास में सब कुछ डिजिटलाइज हो चुका है, काफ़ी सस्ता है सब कुछ, ठीक है, ईजी टू यूज़ है। अगर अवेयरनेस अगर किसी चीज़ के ऊपर फैलानी है तो Social Media बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। अगर आपको अपनी इनकम जनरेट करनी है तब भी, क्योंकि जितनी भी डिजिटल मार्केटिंग हो गई, प्रमोशंस हो गए, एडवर्टाइजमेंट हो गई, आजकल सब कुछ Social Media के थ्रू ही हो रहा। आप डिजिटली एजुकेशन भी ले सकते हो। अगर आपके पास में स्कूल होता ना, नहीं जा सकते हो किसी कारण, तो आप कहीं ना कहीं यूट्यूब के थ्रू या बहुत सारे प्लेटफॉर्म से उनके थ्रू आप अपनी एजुकेशन भी ले सकते हो, अपने नॉलेज को आप एनहांस भी कर सकते हो, ठीक है, जो आपके काफ़ी टाइम सेविंग और मनी सेविंग भी है, ठीक है। आज हमारा पूरा वर्ल्ड एक बहुत पूरी तरह से रेवोल्यूशन रेवोल्यूशनाइज्ड हो चुका है। चाहे आप कल्चरली बात करो, हमारा कल्चर कहीं ना कहीं हम वेस्टर्नाइजेशन की तरफ जा रहे हैं और वेस्ट वाले हमारी तरफ आ रहे हैं, कहीं ना कहीं थोड़ा मिक्सअप देखने को मिल रहा है। अच्छी चीज़ों को हम अगर इधर उधर करते हैं तो वो काफ़ी अच्छी चीज़ है। साइकोलॉजी की हमारी चेंज हो रही है, हम फिजिकली भी काफ़ी इन्फ्लुएंस होते हैं हर चीज़ से, ठीक है। तो डिजिटलाइजेशन ऑफ वर्ल्ड चल रहा है, ठीक है। ऑनलाइन सर्विसेज बहुत बढ़ चुकी है, हर चीज़ आपके पास में ऑनलाइन अवेलेबल, चाहे आप देख सकते हैं अमेज़न, फ्लिपकार्ट, यहाँ पर आप कुछ भी खरीद सकते हो, है ना। और जहाँ ये जो आपका ऑनलाइन Social Media प्लेटफॉर्म है, कहीं ना कहीं ये करप्शन भी कम करता है। आप वीडियो बना सकते हो, उसको वायरल कर सकते हो, तो कहीं ना कहीं लोग डरते हैं करप्शन करने से भी, और ठीक है। आज इसको फिफ्थ पिलर माना गया है हमारी सोसाइटी का, हमारे नेशन का, क्योंकि फोर्थ पिलर तो आपका प्रेस होता ही है नो डाउट, लेकिन फिफ्थ पिलर आपके खुद के हाथ में है। आप खुद फील कर सकते हो कि आपकी जो इंडिविजुअल पावर है वो कितनी ज़्यादा हो सकती है। आप अकेला एक इंसान भी यहाँ पे एक डिफरेंस क्रिएट कर सकता है, ठीक है। और कोई भी अगर अनजस्ट प्ला है या किसी की सुनवाई नहीं हो रही है तो आप उस चीज़ को हाईलाइट कर सकते हो, उसको वायरल करवा सकते हो और वो कहीं ना कहीं आपकी सुनी जाएगी चीज़, ठीक है। फंड राइजिंग जो आपका विक्टिम्स होता है, चाहे वो गरीब हो गए हो, नीडी वंस हो गए हो, डिज़ास्टर्स के टाइम पर हम देखते हैं कई लोग इस चीज़ से इफ़ेक्ट होते हैं, तो कहीं ना कहीं एक देशन नेशन एकजुट होकर सभी लोग अपनी तरफ से जो भी उनके मन में होता है, सौ, पाँच सौ, हज़ार, पचास हज़ार, वो लोग इसके लिए डोनेट करते हैं और वो वहाँ तक पहुँचता है, गवर्नमेंट को उस चीज़ का फ़ायदा मिलता है। तो कहीं ना कहीं अगर आप ओवरऑल देखोगे तो ये इसके पास में बहुत ट्रेमेंडस एनर्जी है, बहुत ट्रेमेंडस इसके पास पावर है, ठीक है। हमारी लाइफ काफ़ी सिंप्लीफाइड हो गई है, बहुत टाइम सेविंग चीज़ें हैं यहाँ पर, ठीक है। आप आप ऑनलाइन कैंपेनिंग भी कर सकते हो, आंदोलन कर सकते हो, जो कि ट्विटर पर होते हैं। आप एसएससी के स्टूडेंट तो आपको पता है हमने वर्ल्ड रिकॉर्ड भी लगभग बना ही दिया था हमने ट्विटर कैंपेन्स करके। तो यहाँ पर आपकी इंडिविजुअल पावर और आपकी इंडिविजुअल आइडेंटिटी भी मैटर करती है। ये हो गया आपका पॉजिटिव साइड, ठीक है। अब उसी तरह से हर पहलू के नेगेटिव साइड भी होता है। नेगेटिव साइड्स क्या है, ये बहुत ज़्यादा एडिक्टिव होती है, ठीक है ना, आ, क्योंकि वर्चुअल वर्ल्ड होता है, आप उन सब चीज़ों को एक्सेस कर सकते हो जो आप सिर्फ ड्रीम करते हो अभी तक, ठीक है। तो उन चीज़ों को बार बार देखना, उन चीज़ों के बार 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 सोचना एडिक्टिव हो सकता है। आप अपने रियल वर्ल्ड को स्केप करके आप वर्चुअल वर्ल्ड में जीना शुरू कर देते हैं। कहीं ना कहीं ये हमारे साइकोलॉजिकली और हमारी मेंटल और फिजिकल हेल्थ के लिए बहुत ही बुरी चीज़ है। आजकल बच्चों के अंदर सबसे ज़्यादा देखने को मिल रही है। आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है ना, ऑन the stake होती है, वो कभी भी आप ये देख सकते हो कि हिलरी क्लिंटन, डोनाल्ड ट्रंप, उनका के जीमेल अकाउंट्स अगर हैक हो रखे हैं तो हम क्या चीज़ है उनके सामने, ठीक है। चाइल्ड पोर्नोग्राफी, डिफेमेशन, किसी को भी डिफेम करने में नहीं टाइम लगता है, क्योंकि ऑथेंटिसिटी नहीं होती है कि कौन सही है कौन गलत है। जिस तरीके से आपके सामने स्टफ़ आता है उसी तरीके से हम सोचते हैं कि हाँ ये सही है वो गलत है। तो डिफेमेशन कहीं ज़्यादा होता है, हरासमेंट बहुत होता है, फेक न्यूज़ बहुत होती है, अन अनऑथेंटिक न्यूज़ चलती रहती है, ठीक है ना। तो इससे कहीं ना कहीं क्राइम्स बढ़ते हैं, कम्युनल वायलेंस भी इग्नाइट होती है, कई दंगे होने की जो जड़ होती है यही होती है। जब भी कहीं पे कोई आंदोलन हो रहा होता है कम्युनल टाइप का, तो 144 सेक्शन लगा दिया जाता है, इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी जाती है, ताकि ये सब चीज़ें रोकी जा सके, होता है ना, जो अनऑथेंटिक न्यूज़ है उसको रोका जा सके। मास मोबिलाइजेशन होता है, ठीक है ना, मिसलीडिंग कॉज के लिए, उस चीज़ को रोकने के लिए, ठीक है। आ, कुछ फैक्ट्स ऐसे भी आए थे जिसमें रिक्रूटमेंट ऑफ टेररिस्ट भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के थ्रू होती है, हेट्रेड फैलाई जाती है और कहीं ना कहीं होता है ना ओपिनियंस को मोल्ड किया जाता है पब्लिक की कि आप इस तरफ सोचिए और हमारे साथ गलत हो रहा है, पर्टिकुलर रिलीजन ऐसा बोलता है, पर्टिकुलर टाइप के लोग ऐसे बोलते हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे जो बिलीफ्स होते हैं वो बाइज्ड हो जाते हैं, हम वही देखते हैं जो वो हमें दिखाना चाहते हैं। काफ़ी स्कैम्स बढ़ते हैं, फ्रॉड्स बढ़ते हैं, हेट स्पीच के बहुत नेगेटिव साइड इफ़ेक्ट्स यहाँ देखने को मिलते हैं। पॉलिटिकली भी बहुत सारे हेट हेट्रेड और इंटेंशंस जो होते हैं वो आ, कहीं ना कहीं हमारी सोसाइटी को नुकसान देते हैं। हम वर्चुअल वर्ल्ड में जीना शुरू कर देते हैं, रियल वर्ल्ड से स्केप कर जाते हैं और हमारी जो <clears throat> सेल्फ सेंट्रिक लाइफ बन जाती है। यहाँ से हम सोसाइटी, अपनी फैमिली के बारे में सोचना कम करते हैं और कहीं ना कहीं हम सिर्फ खुद के बारे में सोचते हैं उस वर्ल्ड, वर्चुअल वर्ल्ड में रह के, जिससे हमें पर्सनली स्लीप डिसऑर्डर्स हो गए, इमोशनल साइड इफ़ेक्ट्स हो गए और भी काफ़ी मेंटल या साइकोलॉजिकल डिप्रेशन, डिसअपॉइंटमेंट्स ये हमें देखने को मिलते हैं, जो हमारे होता है ना मेंटल और फिजिकल हेल्थ दोनों के लिए ख़राब है। वेस्ट वेस्टर्नाइजेशन अगर आप अच्छी तरीके से देख रहे हो कि हम कल्चर्स का आदान प्रदान कर रहे हैं तो तो ठीक है, लेकिन अगर हम हमारे कल्चर को स्पॉइल करके हम वहाँ की गलत चीज़ें वेस्ट की ले रहे हैं तो ये चीज़ भी हमारी नेगेटिव साइड इफ़ेक्ट्स में आएगी। ठीक है दोस्तों, तो <clears throat> एक प्यू रिसर्च सेंटर है, ठीक है, जिसने द सोशल हॉस्टिलिटीज़ इंडेक्स निकाला था 2015 के अंदर। उसमें ग्लोबल रेस्ट्रिक्शंस के अंदर इंडिया को फोर्थ नंबर पर प्लेस किया था। मतलब ये इतना बुरा हमारी रैंकिंग है, ये अच्छी रैंकिंग नहीं है, ठीक है। हम उन कंट्रीज़ के अंदर है जहाँ पर हमारे पास में नाइजीरिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इजिप्ट, इस टाइप की कंट्रीज़ जो हैं हम उनके अंडर में आते हैं, जो कि बहुत ही गलत है। ये एक तरह से रिलीजियस बेसिस पे था और <clears throat> ये हमारे इंडिया के लिए अच्छी खबर नहीं है, ठीक है। तो हमें हमारा लोगों को एजुकेट करना चाहिए, चाहे मोरली हो गया हो, एथिकली हो गया हो, और उनके अंदर खुद एक ऐसी डिस्क्रिशनरी पावर हमें डेवलप करनी चाहिए और हमें खुद भी अपने अंदर डेवलप करनी चाहिए, ताकि हम अपना खुद का दिमाग इस्तेमाल कर सकें, खुद की सोच इस्तेमाल कर सकें और उस पर एक सही डिसीज़न खुद ले सकें, ना कि जो हमारे सामने परोसा जा रहा है हम उसके ऊपर आंख बंद करके भरोसा कर लें, ताकि हम सारी नेगेटिविटी हो गई हो उससे हम दूर हो जाएँ, ठीक है। और हम किसी भी गलत इन्फॉर्मेशन के वहाँ पर भी होता ना, हम उसका प्रेरणा बन पाए, ठीक है। सो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मेरे को यहाँ लगी है, ठीक है। The difference between it as a curse and a blessing hangs on the shoulders of its user, ठीक है। ये एक Curse हो सकती है और एक Blessing भी हो सकती है, सिर्फ डिफरेंस यहीं पे आता है कि आप उसको किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं और आप अपना दिमाग किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहीं पे आपका सारा का सारा मैटर करता है। तो I hope ये वीडियो आपके लिए अच्छा रहा होगा। आपके जो आपका डिस्क्रिप्टिव का कंटेंट होने वाला है वो आप यूज़ कर सकते हो। काफ़ी पॉइंट्स मैंने कवर करने की कोशिश की है और अच्छे से इसको आप ऐसे में लिखिए और आपकी बहुत हेल्प होने वाली है। So do not forget to like, share and subscribe, and thank you very much friends.